नमस्कार एंड हेलो, आप देख रहे हैं फिल्मी खबरों से जुड़ा हमारा खास शो बॉलीवुड गपशप। मैं हूं काजोल। तो चलिए शुरू करते हैं बॉलीवुड गपशप। बॉलीवुड एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय बच्चन फिल्मी नगरी की एक ऐसी अदाकारा है जो किसी परिचय की मोहताज नहीं है। अपनी नीली आंखों से लाखों दिलों को घायल करने वाली इस सुंदरी ने उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई फिल्म प्यार हो गया के साथ अपने अभिनय करियर की शुरुआत की थी। अपनी शानदार लुक्स और अपनी दमदार एक्टिंग से दर्शकों के दिलों में घर कर गई थी। अपने लंबे करियर में ऐश्वर्या ने बॉलीवुड को कई सुपरहिट फिल्में तोहफे में तो दी हैं, साथ ही उन्होंने अपने रवैये से लाखों दिल भी जीते हैं। तो वहीं अब खबरें आ रही हैं कि हसीना फिर एक बार कांस के रेड कारपेट पर अपना जलवा बिखेरती नजर आने वाली हैं। ऐश्वर्या ने अपने फैशन से लाखों महिलाओं को इंस्पायर किया है। उन्हें एक आइकन के तौर पर देखा जाता है। उनका रेड कारपेट लुक अक्सर सुर्खियां बटोरता नजर आया है। उड़ती उड़ती खबरों की माने तो ऐश्वर्या कांस फिल्म फेस्टिवल दो हज़ार बाईस में रेड कारपेट पर ग्लैमर का तड़का लगाती दिखाई देंगी। ये जर्सी पहन लो दोस्तों, इमोशन के पिच पर शाहिद कपूर ने लगाया स्टेडियम के बाहर छक्का। मृणाल ठाकुर की शानदार अदाकारी, ये जर्सी देखनी बनती है। साउथ की फिल्में इन दिनों बवाल मचा रही हैं। ऐसे में शाहिद की जर्सी का आना, जो दो हज़ार उन्नीस में आई तेलुगु फिल्म जर्सी का रीमेक है। शाहिद कपूर ने अर्जुन तलवार के रोल को निभाया नहीं, जिया है। हर इमोशन को शाहिद ने अपने परफेक्शन से निभाया। अब शाहिद के साथ रोते हैं, हंसते हैं। शाहिद जब चौके छक्के मारते हैं तो आप खुश होते हैं। इसे शाहिद के करियर का बेस्ट परफॉर्मेंस कहा जा सकता है। छब्बीस साल के लड़के के रोल में भी शाहिद जमते हैं और छत्तीस साल के शख्स में भी। शाहिद की पत्नी के किरदार में मृणाल ठाकुर लाजवाब है। ये उनका भी बेस्ट परफॉर्मेंस माना जाएगा। ये फिल्म एक क्रिकेटर का जुनून दिखाती है। जिंदगी में मुश्किल दौर में भी कुछ हासिल करने के जज्बे को दिखाती है। बाप बेटे की ऐसी बॉन्डिंग दिखाती है जो दिल को छू लेने वाली है। अगर आपने ओरिजिनल जर्सी देखी है तो भी ये फिल्म आपको अच्छी लगेगी और नहीं देखी तो और ज्यादा अच्छी लगेगी। अगर शाहिद कपूर के फैन हैं तो उनका बेस्ट देखने के लिए जरूर देखें जर्सी। और हाँ, ये फिल्म के जी एफ चैप्टर टू की आंधी में उड़नी नहीं चाहिए। अच्छी फिल्म है तो देख डालिए। स्टार्स और पैपराजी का रिश्ता काफी अहम होता है। फैंस को ज्यादातर अपडेट्स पेपराजियों से ही मिलती है। ये बात फिल्म सितारे भी बखूबी समझते हैं और कैमरे के सामने जाकर पोज भी देते हैं। हालांकि कई बार इन सितारों को पेपराजियों की हरकत पर भड़कते भी देखा गया है। ऐसा ही कुछ हाल ही में एक्ट्रेस सारा अली खान ने भी किया। जी हाँ, बॉलीवुड एक्ट्रेस सारा का आज तक आपने चुलबुलापन और मस्खरा अंदाज ही देखा होगा, लेकिन अब जो वीडियो सामने आई है उसमें वो गुस्से में नजर आ रही हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि सारा अपने नए प्रोजेक्ट के सेट से बाहर आती हैं तो वहां मौजूद पैपराजी के बीच उनकी अच्छी तस्वीर लेने की होड़ मच जाती है। इसी दौरान एक शख्स से सारा को टक्कर लग जाती है। इस बार इसके बाद सारा जल्दी जल्दी में अपनी गाड़ी में बैठ जाती हैं।
कटरीना कैफ और विकी कौशल की शादी के बाद से ही उनके फैंस कटरीना को बड़े पर्दे पर देखने के लिए काफी एक्साइटेड नजर आ रहे हैं। इन दिनों एक्ट्रेस फिल्म मेरी क्रिसमस की शूटिंग में बिजी हैं। सोशल मीडिया के गलियारों में धड़ल्ले से कटरीना कैफ की सेट की तस्वीरें वायरल हो रही हैं। वायरल हो रही तस्वीरों में आप कटरीना कैफ को पुलिस का किरदार निभाने वाली एक्ट्रेस राधिका सरथ कुमार के साथ देख सकते हैं। इन तस्वीरों में कटरीना को पोल्का डॉट ड्रेस में देखा जा सकता है। शादी के बाद फिर एक बार कटरीना कैफ अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बिजी हो चुकी हैं। काम पर लौटी कटरीना कैफ की तस्वीरें दर्शकों को काफी पसंद आ रही हैं। कटरीना कैफ फिल्म में पहली बार साउथ के सुपरस्टार कहे जाने वाले एक्टर विजय सेतुपति के साथ बड़े पर्दे पर धमाल मचाती नजर आएंगी। विजय सेतुपति और कटरीना कैफ की जोड़ी की धूम अभी से ही देखने को मिल रही है। सिंघम एक्ट्रेस काजल अग्रवाल हाल ही में मां बनी है। काजल ने बेबी बॉय को जन्म दिया है। काजल और गौतम कीचलू मंगलवार को माता पिता बने हैं। काजल और गौतम ने अपने बेटे का नाम नील रखा है, जिसकी जानकारी गौतम ने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके दी थी। काजल और गौतम को फैंस माता पिता बनने की शुभकामनाएं दे रहे हैं। अब बेटे के जन्म के बाद काजल ने पहला पोस्ट शेयर किया है, जिसमें उन्होंने बेबी होने के बाद अपना अनुभव शेयर किया। हालांकि वो इस समय को काफी इंजॉय भी कर रही हैं। काजल ने अपनी प्रेगनेंसी फोटोशूट की तस्वीरें शेयर की। उन्होंने फोटो शेयर करते हुए लिखा, अपने बेटे नील को इस दुनिया में welcome करके बेहद खुश हूँ। हमारा जन्म भारी लंबा फिर भी सबसे संतोषजनक अनुभव हो सकता है। नील को पकड़ना शब्द में बयां करने वाली फीलिंग है। उस एक पल में मुझे सबसे ज्यादा प्यार और जिम्मेदारी महसूस हुई। तो ऐसी मजेदार फिल्मी खबरों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और देखते रहिए बॉलीवुड गपशप।